हेलो हेंड्स एंड वेलकम बैक टू चिकीज बाइलोजी अनदर वीडियो टुटोरियल इन दिस वीडियो टुटोरियल तुड़े आई एम गोईंग टू डिसकस ओल अबाउट आई सीटी मुंबई आज हम लोग बात करेंगे आई सीटी मुंबई के बारे में जो में या इस कॉलिज में कौन-कौन से कॉर्सित आप लोगों को करने को मिल जाएंगे इस पर भी हम लोग अपनी इस वीडियो में आज इन डिटेल यहां पर बात करेंगे और कौन से कॉर्स में आप लोगों का किस तरह से एडिमिशन होगा या कौन से कॉर्स के लिए क्या ए आज बात करेंगे और यह मेरा एक आप लोगों को होनेस्ट रिव्यू होगा और आप लोग मेरे साथ में स्टार्टिंग से लेके एंड तक के इस वीडियो में बने रहें तो फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं जो यह आई सिटी को इंसिट्यूट ऑप कैमिकल टेकनोलोजी यह म किलोमेटर से ठीक है और यह आप लोगों को पता चल गया मिंस कि आप लोगों को यहाँ पर अगर आप लोग एडिमिशन देते हैं किसी भी यूजी या पीजी कोर्स में तो आप लोगों को यहाँ पर कोई भी ट्रांस्पोर्टेशन की प्रोब्लम नहीं होगी या कोई भी करेक्टिविटि की प्रोब्लम नहीं होगी अब बात करेंगे कि इसकी जो एन आई आरेफ रैंक है 2019 में जो इसकी एन आई आई आरेफ जो रैंक है वो है इसकी 12 रैंक ठीक है तो फ्रेंड्स यहाँ पर जैसे मने बताई UG कोर्स होते हैं तो UG कोर्स में अडर गेजवेट क एडमिशन दे सकते हैं, uc courses में जैसे कि आप लोग अगर bteg करना चाहते हैं, तो bteg में आप लोगों को j mains के थूर यहाँ पर admission मिल जाएगा, और अगर अगर आप लोग यहाँ पर pg courses में admission लेना चाहते हैं, तो आप लोग जो हैं admission, gate exam के थूरू या gate score के थूरू या GPAT score के थूरू आप लोग M pharmacy में admission ले सकते हैं और M tech में आप लोग gate exam के score के थूरू आप लोग admission ले सकते हैं तो यह आप लोगों को पता चल गया होगा और जही मेंस के लावा अगर आप लोग जो 12th class के बाद में यहां से अपना B tech course करना चाहते हैं तो जही मेंस के लावा भी आप लोग यहां पे MHT, CET जो exam है उसको qualify करने के बाद admission ले सकते हैं तो friends यह आप लोगों को पता चल गया होगा मैं बात करूँगा कि कौन कौन से courses हैं तो मैंने आप लोगों को बता है कि Bachelor courses है और friends यहां पे like जैसे की B tech course है तो B tech course में क्या है कि यहां पे आप लोगों को वो सारी branches मिल जाएंगी को साथ जाएंगी mt लेक जैसे कीप्ली जैसे के बाकी न классिक फ्लास्तिक और पॉल्मेश numéro इंजंडिक केमिकल इं जैएंग आप लोगों को फाइबर एंड टेक्स्टाइल प्रोसेसिंग टेकनोलोजी में बीटेक मिल जाएगा आप लोगों को फार्मेस्टिकल केमेस्ट्री एंड टेकनोलोजी में बीटेक मिल जाएगा आप लोगों को सर्फेस कोटिंग टेकनोलोजी में बीटेक करने को मिल जाएगा और friends जो यहाँ पे Dye, Dye, Stuff and Intermediates Technology में आप लोगों को यहाँ बीटएक करने को मिल जाएगा यहाँ पे कुछ ब्राँचीज हैं जो आप लोगों को यहाँ पे मिल जाएगी और friends यहाँ पे जो Total Departments हैं वो आप लोगों को यहाँ पे 20 departments आप लोगों को यहाँ पे total बिल जाएंगे इस college में यह इस institute में तो friends यह बात हो गई कुछ important और crucial points के बारे में और कुछ branches के बारे में और friends आप लोग यहाँ से भी farm भी कर सकते हैं, भी pharmacy course भी आप लोग कर सकते हैं अभी fees के बारे में भी बात करेंगे, hostels के बारे में भी आप लोग मेरे साथ में यहाँ पर connect रहें ठीक हैं, तो friends PG में आप लोग यहाँ पर कर सकते हैं, जैसे PG में कर सकते हैं vaccine, mfarm, आप लोग mtech यहाँ पर कर सकते हैं बट उसके लिए आप लोगों के पास में कोई एक फैलोसीफ होना चाहिए, कोई एक ज्यारफ फैलोसीफ आप लोगों के पास में होना ज़रूर है, जैसे कि आप लोगों का net exam qualify होना चाहिए, गेट के थुरू भी आप लोगों को यहाँ पे PhD मिल जाएगी, और उसके लिए आ आप लोगों को PG के लिए, UG के लिए और PhD के लिए अलग-अलग आप लोगों को महाँ पे पोर्टल मिल जाएंगे, उसमें आप लोगों को online application form फिल करना है, और जो महाँ पे आप लोगों के लिए, जो mandatory जो आप लोगों को इस form में, जो आप लोगों का eligibility criteria हो भी आप लोग को अच्छे से वहाँ पे भरना पड़ेगा, without any mistake, और आप लोगों को वहाँ पे गोई grammatical mistake नहीं करनी है, ठीक है, और आप लोग जानते हैं, मुमबई एक बहुत ही अच्छी जगह है, मुमबई को माया नगरी बोला जाता है, और friends से मुमबई में रहके आप लोगों को ब बात करेंगे कि online, online जो फॉमा आप लोग यहाँ पर भरेंगे, जो application फॉमा आप लोग भरेंगे, उसकी आप लोगों को फीस भी online वहाँ पे आप लोगों को पे करनी होगी, और आप लोग वो कर सकते हैं, पीस पे कर सकते हैं, credit card के तुरू, debit card के तुरू, या फिर और किसी और लाइन payment के या किसी ओनलाइन जो वें होते हैं से हुआ अब बात करेंगे यहाँ पे कौन कौन सी facilities आप लोगों को मिल सकती हैं अगर आप लोग यहाँ पर Admission लेते हैं बात करेंगे facilities की आप लोगों को जिम मिल जाएगा नॉर्मल डी मिल जाएगा लाइस्टेश्क में जाتादे वाइट बैप फाइप ए इसका यहां पे वाइफ हर इन्टियच बैक्फ फाइए वाइफ्टाई आप लोगों को यहां पर madam यहां पर मिल जाएंगे लोगों को यहां पर गराउंड की कोई प्रोब्लम ने योगी क्यूंकि इसका जो थे जिसका का इपड़ ला जो बहुत यपार MR जहां आपटサ a to have physicians को यहां पकर में होगे ठीक है है कि यहां पर पढ़ाई कम और कल्चरल जो फैस्ट होते हैं वो ज्यादा होते हैं ठीक है तो फ्रेंड्स इसमें कितनी सच्चाई है कितनी सच्चाई नहीं है यह तो आप लोगों को यहां पर जाने के बाद पता लगेगा बट बहुत सारे स्टुडेंट्स की यह एक वहां स होता है ठीक है प्लेसमेंट्स होते हैं नोगरी लगती है यहां से कोर्स करने के बाद ठीक कोई भी चाए ओ दिचात मुजी कोर्सों पिजी कोर्सों तो फ्रेंड्स इन उता है जो हुआ प्लिस्मेंट के सब्चिट से जए हैं और हिए importantes सिबस्टे लोग एपनों के बाते श यहां पर जो प्लिस्मेंट रहता है वो एवरेज रहता है ठीक है सबी स्टुटेंट्स का और यहां का जो बीटेक इन केमिकल इंजिनिरिंग कोर्स है वो बहुत ही अच्छा माना जाता है इंडिया के अंदर यह कुछ लोग बोलते हैं यह कुछ लोगों का फीडबेक है कि आ आप लोगों को फसे लीडीज मिलती हैं आप लोगों को यहां पर वह进 अच्छ अच्छी प्रॉफेसर्ज के रिकमेंडेशन मिलते हैं जिन रिकमेंडेशन के पीट तुन इस बात में सच्चा ही है ये भी आप लोगों को आप पहार पे जाके अगर मोग यहांसे कोई अपना कॉर्स करते है तो आप लोगों को ये भी क्लियर हो जाएगा और आप लोगों को पता वहाँ पर चल जाता है ठीप तो अच्छा ही पढ़ना पड़ेगा जादा ही पढ़ना पड़ेगा ठीक है तब ही आप लोगों के लिए बड़ी मैनत करने के बाद ही मिलती है तो अब बात करेंगे कि यहाँ पर जो 4-year की BTEC की fees है वो कितनी है तो फ्रेंड्स 3,24,000 यहाँ पर आप लोगों को 4-year की total fees पड़ेगी without mass, without library fees, इसमें कोई other fees नहीं है यह सिर्फ tuition fees है 4-year की BTEC की आप लोग वो BTEC किसी भी ब्रांच से करें ठीक है 3,24,000 अब MTEC की बात कर लेते हैं BTEC आप लोगों का 4-year का होता है MTEC आप लोगों का 2-year का होता है आप लोगों को पता है तो MTEC आप लोग यहाँ से जो करेंगे वो आप लोग करेंगे गेट एक्जाम को कौलिफाई करने के बाद तो MTEC करने के लिए आप लोगों की जो eligibility है वो BTEC है यह MSC है आप लोगों को यह भी पता होना चाहिए ठीक है तो friends MTEC की जो 2-year की fees है टोटल वो आप लोगों की यहाँ पर 1,64,500 रूपीज है ठीक है अब बात करेंगे कि MTEC में कितनी ब्रांचीज हैं MTEC में आप लोगों की यहाँ पर 13 ब्रांचीज के प्रोक्स आप लोगों को यहाँ पर मिठ जाएंगी अब बात करेंगे MSC MSC भी यहाँ से होता है MSC आप लोग यहाँ पर Physics, Chemistry में कर सकते हैं आप लोगों को थीरी ब्रांचीज में यहाँ पर MSC अविलेबल होता है ठीक लाइक जैसे कि Physics और Chemistry और फ्रेंट्स टोटल सोरी टोटल जो MSC आप लोग यहाँ से कर सकते हैं वो 4 ब्रांचीज में कर सकते हैं दो मैं आप लोगों को 1500 रूपीज तो फ्रेंट्स यह आज हम लोगों ने बात की है ICT के बारे में जो Institute of Chemical Technology है इस इंसिट्यूट से लिलेटिड अगर आप लोगों के मन में कोई सवाल है या आप लोगों के मन में कोई क्वेरी कोई क्वेरी है तो आप लोग उसको वीडियो के नीचे कमेंट बोक हो सकते हैं चिकीज पालोजी के ओफिशल फेस्बूक पेज के साथ चिकीज पालोजी के ओफिशल इंस्टागराम एकाउंट के साथ और अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जूरूर करें और बैल में जब ज़रूर शेर करें और आप हैं आ लोग को को कोई और वीडियो चाहिए किसी भी इंसिट्यूट से रिलेटिड लेटिड और या किसी भी आप क्लीच को प्यार को प्यार करते रहे б attach mask So thank you friends, thank you for watching